Hello everyone, welcome back to the Ideal Expert channel. तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि गिटहब का अकाउंट कैसे क्रिएट करते हैं। तो गिटहब का अकाउंट क्रिएट करने के लिए सबसे पहले आपको ब्राउज़र में आना है एंड ब्राउज़र में सर्च करना है गिटहब। जैसे हम गिटहब पे सर्च करेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पे कुछ लिंक्स ओपन हो जाएगी। तो यहाँ पे जो फर्स्ट में शो हो रही है गिटहब ऑफिशियल साइट, आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे हम इस पर क्लिक करेंगे तो हमारे सामने इसका डैशबोर्ड ओपन हो जाएगा, H T T P S GitHub dot com. अभी आपको साइन अप पे क्लिक कर देना है क्योंकि हम फर्स्ट टाइम रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं। तो आप देख सकते हो यहाँ पे शो हो रहा है welcome to GitHub, let's begin the adventure. आपको यहाँ पे ईमेल पेस्ट कर देना है जो भी आपकी ईमेल है एंड कंटिन्यू बटन पे आपको क्लिक कर देना है। यहाँ से आपको पासवर्ड एंटर करना है, वो भी स्ट्रॉन्ग पासवर्ड आपको एंटर करना है। ओके, तो आप देख सकते हो हमने यहाँ पे पासवर्ड एंटर कर दिया है। अगेन आपको कंटिन्यू बटन पे क्लिक करना है। यहाँ से आपको यूज़र नेम सिलेक्ट करना है। तो मैं यहाँ पे यूज़र नेम दे देता हूँ Rohit six seven five four. Okay, जो भी यूज़र नेम अवेलेबल है वही आपको एंटर करना है। तो आप देख सकते हो नीचे यहाँ पे शो हो रहा है Rohit six seven five four is not available. तो मैं यहाँ पे फाइव फोर अगेन डाल देता हूँ। तो आप देख सकते हो यहाँ पे शो हो रहा है इज़ अवेलेबल. अगेन आपको कंटिन्यू बटन पे क्लिक करना है। यहाँ पे शो हो रहा है would you like to receive product updates and announcement email. तो हमें गिटहब के तरफ से कोई ईमेल आना चाहिए, तो मुझे आना चाहिए, इसलिए मैं वाई कर देता हूँ एंड कंटिन्यू बटन पे क्लिक कर देता हूँ। यहाँ से आपको please solve this puzzle means हमें इसको सॉल्व करना है। तो स्टार्ट पजल पे आपको क्लिक कर देना है and pick the spiral galaxy. तो गैलेक्सी को हम सिलेक्ट कर देते हैं। अगेन आपको गैलेक्सी को सिलेक्ट कर देना है। तो अभी आप देख सकते हो यहाँ पे हमारा जो भी अकाउंट है वो वेरीफाई हो चुका है एंड अभी आपको क्रिएट अकाउंट पे क्लिक कर देना है। तो जैसे हमने कंटिन्यू बटन पे क्लिक कर दिया तो यहाँ पे शो रहा है यू आर ऑलमोस्ट डन. अभी यहाँ पे हमें जीमेल आईडी पे कोड आया होगा तो उसको यहाँ पे पेस्ट करना है। तो मैं सबसे पहले जीमेल आईडी पे चला जाता हूँ एंड आप देख सकते हो यहाँ पे गिटहब की तरफ से एक कोड आ चुका है, your GitHub code six nine four. तो मैं यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ six nine four zero seven six seven five zero seven six seven five. तो आप देख सकते हो मैंने यहाँ पे कोड को एंटर कर दिया है। तो जैसे आप कोड को एंटर करोगे तो आपके सामने वेलकम टू गिटहब का डैशबोर्ड का पेज ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे शो कर रहा हूँ आर यू स्टूडेंट और टीचर, तो yes I am student. How many team member will be working with just me, आपको सिलेक्ट कर देना है एंड कंटिन्यू बटन पे आपको क्लिक कर देना है। तो जैसे कंटिन्यू बटन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे कुछ फीचर्स हमें क्लिक करना होगा। तो मैं यहाँ पे क्लाइंट ऐप्स पे क्लिक कर देता हूँ एंड कम्युनिटी पे मैं क्लिक कर देता हूँ एंड कंटिन्यू बटन पे मैं अभी क्लिक कर देता हूँ।
तो आप देख सकते हो जैसे मैंने कंटिन्यू बटन पे क्लिक कर दिया तो यहाँ पे कुछ फीचर्स आ रहे हैं, learn the ship software like a pro. तो अगर आपको पेड करना है तो आप पेड भी कर सकते हो या फिर फ्री यूज़ करना है तो फ्री भी यूज़ कर सकते हो। तो मैं फ़िलहाल अभी कंटिन्यू फॉर फ्री पे क्लिक कर देता हूँ क्योंकि हमें फ्री में यूज़ करना है। तो जैसे हम कंटिन्यू फॉर फ्री करेंगे तो यहाँ पे डैशबोर्ड ओपन हो रहा है, इनिशियलाइजिंग योर डैशबोर्ड। तो अभी आप देख सकते हो हम गिटहब के डैशबोर्ड पे आ चुके हैं हमारे खुद के प्रोफाइल पे। तो अगर आपको खुद की प्रोफाइल चेक करनी है तो आपको यहाँ पे क्लिक करना होगा एंड योर प्रोफाइल पे आपको क्लिक कर देना है। तो जैसे हम योर प्रोफाइल पे क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हो ये हमारी यूज़र नेम है गिटहब का। तो आई होप अभी गाइस आपको समझ में आओगा कि गिटहब का अकाउंट कैसे क्रिएट करते हैं। तो अगर आपको यहाँ पे फ़ोटो अपलोड करना होगा, अगर आपको प्रोफाइल एडिट करनी होगी तो आप इजीली आपका नेम या फिर जो भी आपको कुछ चेंजेस करने हो तो आप कर सकते हो। एंड आप किसी भी पर्सन को आपके आईडी यहाँ से आप शेयर कर सकते हो। तो आई होप गाइस अभी आपको कम्प्लीटली गिटहब का अकाउंट कैसे क्रिएट करते हैं ये आपको समझ में आओगा। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को जल्दी से लाइक कर देना, हमारे चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो मिलते अगले नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।